आप देख रहे हैं दूस्तान सीविली और मैं हूँ आपके साथ चोप सिंग सक्षारा और बात करते हैं इस बक्त की पड़ी खोड़ी ताजनगरी आगरा में 500 रुपे के लिए एक युवक ने ब्लेड से खुद का गला काट लिया इसका CCTV भी सामने आया है इसमें दिख रहा है कि ठेके पर वह युवक सेल्समेंस से कहा सुनी कर रहा है उसे एक युवक समझा रहा है तब ही उसने जेव से ब्लेड निकाली और य से एसन मेडिकल कालेज रैफर कर दिया गया है घटना के बाद युवक के घरवालों ने थाने का घेराव कर लिया उन्होंने जमकर हंगामा भी किया उन्होंने पुलिस के खिलाब नारे बाजी भी की आरोप है के दरोगा ने हंगामा कर रही युवक को की दिया है और मामला गोबरा नहर का बता गया है 500 रुपे का बकाया सनवार देर शाम युवक ठेके पर सराब लेने गया था उसका 500 रुपे के बकाया था सेल्समें ने उसे पैसा मांगा तो वह भड़ा गया उसकी सेल्समें से कहा सुनी हो गई और ठेके पर ही मौजूद लोगों ने विबात को स सिकायत की गई तो कोई एक्षन नहीं लिया पुलिस आरोपियों को बचा रही है वहीं पुलिस का कहना है कि युवक को मेडिकल कालेज में फरतिकर आ गया है उदारी के पैसे को लेकर विबाद हुआ था परजनों का आरोप है कि गलत है जांच की जा रही है जो भी दोसी हो कि अब आने वे खाना पर रही है आदमी मारा था को जो आदमी के खला कटा को तुमरारा आग्मी है अब बोल सुरूदित मेरा बाई है छोटा बिस्नु और कौन से नाओ कर तो मांगरोल जाट क्या मामला हुआ है यहां पर मामला यह हुआ था सार उसने दिये थे पांक्तों रबे वो इंकार कर रहा था वो यह कर रहा था कि मैं दे दिये हैं उस पे एक उप्को है और एक अब क्या मामला हुआ है यह मामला हुआ है यह मामला हुआ है थाने पर आयते क्या आता पाईन करी है अमारी लेडियों से तरोका साब ने अब कर दो कि अधी गर्धन देवों पटी हुए और शी के साथ जुड़े रहें आप उमारे साथ और देखत रहें हिंदुस्तान सीविलोट